जय हिंद दोस्तों, आज मैं आपको सेना भर्ती से जुड़ी कुछ जानकारी देना चाहता हूँ। कुछ यहाँ पर मेरे पास नोटिफिकेशन है, आप हमारी स्क्रीन पे देख सकते हैं। कुछ वैकेंसी निकली है और दोस्तों यहाँ पर काफ़ी बच्चे बोल रहे थे, जो ये नोटिफिकेशन आप देख सकते हैं उन्हीं में से एक है, यानी कि बच्चे दावा कर रहे थे कि अब बगैर एग्जाम के ज्वाइनिंग हो रही है क्योंकि नोटिफिकेशन बीजी सेंटर का है। तो इसकी मैं आपको पूरी जानकारी दूंगा, मोहर भी लगी हुई है और बच्चे यानी कि हंड्रेड परसेंट मान चुके हैं कि अब बगैर एग्ज़ाम के ज्वाइनिंग होगी। तो मैं इसकी आपको पूरी जानकारी दूंगा और कौन से सेंटर में, यानी कि यहाँ पर आप देख सकते हैं असम राइफल में कुछ वैकेंसी निकली है आपकी, जो तेरह सौ अस्सी वैकेंसी है, इनकी मैं आपको पूरी जानकारी बताऊंगा और काफ़ी बच्चों को पहले पता चल गया है। और दोस्तों यहाँ पर काफ़ी बच्चे जो ये नोटिफिकेशन को वायरल कर रहे थे और बोल रहे थे कि अब जो हमारे जो नए चीफ हैं, जो नए चीफ हैं मनोज पांडे, वो जल्द आएंगे और जो जल्द हमारी भर्ती करवाएंगे और जल्द जो हमारी भर्तियां होंगी और एग्ज़ाम भी हो, होंगे और सभी जो युवा हैं वो तैयार रहें। और एग्ज़ाम को लेकर भी दोस्तों मैं आपको अपडेट देने वाला हूं। तो आपसे रिक्वेस्ट है दोस्तों, चैनल आपको सामने आ चुका है, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, आपसे रिक्वेस्ट है। जो भाई चैनल पर नया है चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक कर देना, आगे वीडियो को शेयर कर देना। सबसे पहले दोस्तों मैं यहाँ पर ये नोटिफिकेशन क्लियर कर देता हूँ और आपको बता देता हूँ, आज है दोस्तों, यानी कि मान सकते हैं कि आप आज 28 अप्रैल है, ठीक है। और काफ़ी बच्चे ऐसे हैं जो वीडियो को उनतीस अप्रैल, 30 अप्रैल और 1 मई, 2 मई को भी देखेंगे। तो ये नोटिफिकेशन दोस्तों देखो, आपको बता दूं, शॉर्ट सर्विस कमिश्नर की जो भर्तियां होती हैं आपको सभी को पता होगा, तो वो दोस्तों ये हैं जो यहाँ पर 25 जो बंदे सिलेक्ट किए गए हैं उनका मान सकते हैं कि रिजल्ट आया है बीजी सेंटर में। तो ये दोस्तों कोई भी ज्वाइनिंग नहीं है, यानी कि आपको बता दूं कोई भी बच्चों की ज्वाइनिंग नहीं है। ये अफसरों के जो लेवल पर आपको बता दूं शॉर्ट सर्विस कमिश्नर के लेवल पर भर्ती होती है उनकी ज्वाइनिंग है, जहाँ पर उनके नाम, फादर्स नेम सब कुछ यहाँ पर, डेट ऑफ बर्थ और जो रेजिमेंट नंबर सब कुछ यहाँ पर दिया हुआ है, तो आप देख सकते हैं ये बीजी सेंटर का ही है, ठीक है। और ये कोई ऐसा नहीं है कि जो बच्चे यहाँ पर बगैर एग्जाम के ज्वाइनिंग हो जाएगी, ना आज तक ऐसा आर्मी में हुआ है और ना ही होगा, ठीक है। ये पॉइंट दोस्तों आपको क्लियर हो गया होगा। मैं आपको बता दूं ये दोस्तों यानी कि शॉर्ट सर्विस कमिश्नर का है, ठीक है। और दूसरा पॉइंट दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं, यानी कि दूसरा नोटिफिकेशन जो दूसरी न्यूज आपके असम राइफल की है, असम राइफल टेक्निकल ट्रेडमैन में जो आपकी यहाँ पर भर्तियाँ निकली हैं 2022 की, वो दोस्तों 1380 वैकेंसी एक सितंबर से जो शेड्यूल चालू हो जाएगा। पूरी जानकारी दोस्तों आप इस नोटिफिकेशन के माध्यम से ले सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर आपको बता दूं क्लर्क में कितनी वैकेंसी है, दो सौ सतासी हैं। और जो ऑपरेटर है रेडियो और लाइन का वो भी यहाँ पर आप देख सकते हैं सात सौ उनतीस वैकेंसी है। और भी हैं जो यहाँ पर बहुत सारी हैं जो आप पढ़ सकते हैं, पूरी जानकारी ले सकते हैं। असम असम राइफल जो उनकी वेबसाइट है वहाँ पर जाकर पूरी जानकारी आपको मिल जाएगी। और ये पूरे भारत के बच्चे भर सकते हैं, यानी कि फी फीमेल और मेल दोनों इसे अप्लाई कर सकते हैं। तेरह सौ अस्सी वैकेंसी है और इसमें दोस्तों अच्छे खासे अगर आप अपनी तैयारी करते हैं तो नंबर आ जाता है। फिर दोस्तों यहाँ पर एक ये नोटिफिकेशन है, यानी कि इसमें बताया जा रहा है कि काफ़ी काफ़ी समय से आपको बता दूं जो ट्रेनिंग जो सेंटर है वो खाली पड़े हैं, ट्रेनिंग सेंटर खाली पड़े हैं। और जो हमारे नए जो चीफ रहेंगे जो मनोज पांडे हैं, और वो जल्द आएंगे और जल्द हमारी जो भर्ती का आदेश देंगे। उन्होंने यानी कि आदेश देंगे ये मान सकते हैं और भर्ती हमारी करवा सकते हैं। और इन्होंने यहाँ पर देख सकते हैं कि तीस अप्रैल के बाद होंगी सभी भर्तियाँ, सभी युवा रहें तैयार। तो दोस्तों देखो, हो सकता है अगर ये जो हमारे एक मई को जो हमारे नए चीफ बनेंगे और ये कुछ बदलाव के साथ बच्चों में एक बोल सकते हैं कि खुशी की लहर आ सकती है कि एग्ज़ाम की जो डेट है वो क्लियर हो जाए और भर्तियां जल्दी से आएँ, ठीक है। और अब यहाँ पर इसी के माध्यम से दोस्तों देखो काफ़ी बच्चों का एक डाउट है एग्ज़ाम एग्ज़ाम एग्ज़ाम। दोस्तों देखो उनतीस जो मई की जो डेट है वो यानी कि लास्ट वीक में आप सभी को पता होगा हर महीने के लास्ट वीक में एग्ज़ाम होता है, यानी कि जो कोई डेट निकलती है तब। तो यहाँ पर उनतीस मई है, अभी दिन तो देखो आपको पता होगा सीधा एक महीना है, पर बाकी अब देखते हैं एक, एक मई को ये नए हमारे चीफ बन जाएंगे मनोज पांडे, और बनते ही हमारे लिए क्या गुड न्यूज़ निकलती है वो भी आप सभी को पता चल जाएगा। तो ये चार अपडेट थे जो मैंने आप तक बताए हैं। बाकी इसकी जो पूरी जानकारी आपको एक मई के बाद मिलेगी। और यहाँ पर ये आपके लिए वैकेंसी है। और दोस्तों ये कोई ज्वाइनिंग नहीं है, यानी कि ज्वाइनिंग है अफसर लेवल पर है, शॉर्ट सर्विस कमिश्नर पर। बाकी जो हम जैसे सिंपल हैं टेक्निकल की भर्ती देखते हैं, ट्रेडमैन की, जीडी की, ठीक है, उनके लिए नहीं, ये अलग जो भर्ती हुई थी उनके लिए है, ठीक है। तो ये जानकारी थी सेना भर्ती से जुड़ी। आपसे रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर कर देना। हम आपके लिए पूरी जानकारी इंडियन army से रिलेटिव लाते रहेंगे। तो आज की वीडियो में इतना ही। जय हिंद।